इस लिए दोस्ताइब बनाते हैं फ्राइड आइज आपने बहुत तरह से खाई होगी लेकिन इस तरह से बना कर देखें बहुत ही जल्दी बनने वाला है और फ्राइड आइज आईज जल्ली बनाते हैं इसके लिए लेंगे एक कटोरी बासमती चावल इनको अच्छी तरह से बना लिए देखें अब इसको चलनी में छान लेते हैं इसके पानी को फेकेंगे नहीं डाल में भी डाल सकते हैं आप सबजीयों में भी डाल सकते हैं देखें इस बन के बिलकुल तैयार होगे काफी खिला हुगा चावल बनता है अब बना लेते हैं कच्छा नारियल इस ना कटवग प्याज अद्रक चनादाल काजू दो से तीन हरी मिर्ची मसाले को जादा भूनेंगे नहीं प्याज को फिर डालेंगे शिमला मिर्ची काजू किश्मिस इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे अब करते हैं नारियल को कद्दूकस आप एक बार जरू बना कर देगे कोग नारियल को भूनेंगे नहीं बिलकुल भी फिर डालेंगे इसमें चावल दे कितना अच्छा खिला हुआ चावल बनाया इस तरीके से जरूर बना कर देगे ये फिर डाला इसमें नमक हरा धनिया बारी कटा हुआ आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं अबसे लेते हैं प्रेश दही ले सकते हैं इसके लिए भी डाला इसमें मैंने दूर कटा हुआ खीरा प्याज टमाटर अपने अकॉर्डिंग इसमें वेजटेबल से डाल सकते डालें इसमें काला नमग नमक चिलिफ्लेक्स धनिया जीरा देखें बन के रायता बहुत जल्दी तैयार हो जाता है बहुत टेस्कि लगता आगा इंधिना पुधिना से एचा अच्छा टेस्ट कर लेते हैं प्राइड राइस को देखे ये बन के कितने अच्छी तरह तैयार हो गया है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज जरूर लाइक जरूर कीजिए चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स करके भी बताईए कि आपको कैसे लगे मेरे ये फ्राइड राइस फिर डाला मैंने इसमे नीवू नीवू जब भी डालेंगे जब ये गैस बन कर देंगे देखे कितने टेस्टी लग रहे हैं बच्चे देखे रुक नहीं पाएंगे बिल्कुल भी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए थेंक यू